जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अल्फा शेरा और एक बार फिर से आप सभी का वेलकम करता हूं आपके अपने ही चैनल पर। दोस्तों, आज इस वीडियो में आपसे बात करूंगा भारतीय सेना के अंदर RT JCO भर्ती 2024-25 के बारे में। साथियों, RT JCO भर्ती 2024-25 का आपका जो रिटर्न एग्जाम है, यानी कि कंप्यूटर पे जो आपका टेस्ट है वो हो चुका है। काफ़ी उम्मीदवारों से बात हुई तो बच्चे बोल रहे सर काफ़ी जो एग्ज़ाम था, जो काफ़ी पेपर था वो काफ़ी क्या है हार्ड था, बहुत मुश्किल था, ठीक है ना। तो मुश्किल दोस्तों हार्ड पेपर आया था वो शिफ्ट वाइज होता है, किसी किसी शिफ्ट में हार्ड आया होगा, किसी में नॉर्मल भी आया है, लेकिन ज़्यादातर क्या है बच्चे यही बोल रहे कि सर हार्ड पेपर आया है, तो जो आपकी मेरिट है वो उसी हिसाब से नीचे जाएगी। पेपर अगर हार्ड होगा तो मेरिट भी डाउन जाएगी, ठीक है। तो जितने भी उम्मीदवार हैं अभी सभी आपने क्या है अपना फेज़ टू की तैयारी आपने स्टार्ट कर देनी है, जिसमें आपकी रनिंग वगैरह है। और रनिंग के लिए दोस्तों मैंने वीडियो बना रखा है, कैसे आपने दौड़ना है, कैसे आपने अपना स्टेमिना बनाना है, उसके लिए मैंने वीडियो पहले से बना रखा है। जो लास्ट ईयर के कैंडिडेट हैं उनको पता है, लेकिन जो नए उम्मीदवार जुड़े हुए हैं उन वो दोस्तों वीडियो को जाके देख लें। किसी प्रकार का क्या है आपको डाउट होता है दौड़ने के अंदर, आपका स्टेमिना नहीं बन पा रहा, आपका टाइम नहीं नहीं आ पा रहा है, कभी भी दोस्तों आप मुझसे व्हाट्सएप के माध्यम माध्यम से संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। तो आज मैं इस वीडियो से वीडियो में आपसे बात करूंगा weight chart, RT JCO weight chart, आपका वजन कितना होना चाहिए, ठीक है। दोस्तों सेना के अंदर आप भर्ती होने जा रहे हैं तो आपके ओवरवेट नहीं होना चाहिए। अगर आपका वजन ज़्यादा होगा आपको दोस्तों बाहर कर दिया जाएगा, कम होगा तब भी दोस्तों आपको बाहर कर दिया जाएगा। तो जो आपका वेट है वो आपका क्या है, मिनिमम जो कम से कम वजन तो वो 48 किलो है ही, ठीक है ना। कम से कम जो वेट है वो 48 केजी है। और ज़्यादातर ओवर वेट में दोस्तों दिक्कत है, ठीक है ना। अगर किसी का पेट निकला हुआ है, किसी का बहुत ज़्यादा फैट है, उसको दोस्तों अभी भी आपके पास टाइम है, आराम से कम हो जाता है। घर बैठे कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, कोई दवाई खाने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा आप एक्सरसाइज करेंगे, थोड़ा कसरत करेंगे, थोड़ा आप खाने पीने पे ध्यान खाने पीने पे ध्यान देंगे, आपका जो वजन है बहुत ही आसानी से क्या है कम हो जाएगा। तो आपका वजन कितना होना चाहिए, आपकी हाइट, ठीक है ना। RT JCO वाले जितने भी उम्मीदवार हैं, आपकी जो हाइट है, आपकी जो ऊंचाई है और आपकी जो एज है, उसके हिसाब से दोस्तों आपका वेट होना चाहिए, ठीक है ना। ये यहाँ पे मैंने चार्ट बना रखा है 160, कम से कम हाइट कितनी है 160, 160 से हिसाब से मैंने चार्ट बना रखा है। इसके हिसाब से दोस्तों जो आपका वजन होना चाहिए आपकी हाइट और आपके वेट के अनुसार। इसमें क्या है दोस्तों, प्लस माइनस टेन परसेंट चल जाता है, प्लस माइनस इसमें टेन परसेंट लागू है, समझ रहे हैं। अगर आपका वेट है थोड़ा ज़्यादा है तो उसमें क्या है प्लस माइनस टेन परसेंट चल जाता है, लेकिन क्या है बहुत ज़्यादा ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आपका जो शरीर की, मैंने कल भी कहा था आपको, आपकी जो बनावट है बिल्कुल एकदम फिट होनी चाहिए। आपकी एज और आपकी हाइट के हिसाब से आपका वजन होना चाहिए। ये मैंने यहाँ पे चार्ट बना रखा है, पूरा पढ़ूंगा तो बहुत टाइम लगेगा। जो इसका पीडीएफ है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप वहाँ पे जाके आपकी हाइट और आपकी एज के हिसाब से आपको जितना वेट अथराइज है वो आपने वहाँ पे जाके चेक कर लेना है। अगर ज़्यादा है उसको फिर दोस्तों कम कर लेना, नहीं तो वहाँ पे जाके क्या है आपको बाहर कर दिया जाएगा। पहले तो क्या है आपको जब आपका फिजिकली होगा उस टाइम आपको बाहर करेगा, अगर उस टाइम बाहर नहीं करेगा तो जब मेडिकल होगा फिर वहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट बाहर करेगा ओवरवेट में। लास्ट ईयर हुए हैं, ठीक है ना, लास्ट ईयर के जो उम्मीदवार थे ओवरवेट के अंदर बाहर हुए हैं। तो आपने ये गलती नहीं करनी है। अगर आपने मेहनत की है, आपका नाम मेरिट, मेरिट लिस्ट में आता है तो दोस्तों फिर उस हिसाब से क्या है आपने अपना जो फिजिकल है उसको आपने बिल्कुल सही कर लेना है। रनिंग के अंदर किसी प्रकार का आपको दिक्कत आ रहा है, कोई समस्या आ रहा है, कभी भी दोस्तों आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। आपने मैसेज करना है पहले, ये नहीं कि सीधा कॉल कर लिया। कोई रात को मुझे बारह बजे कॉल कर रहा है, कोई एक बजे कॉल कर रहा है, ऐसा नहीं करना है, ठीक है ना। व्हाट्सएप पे आपने मुझे पहले मैसेज करना है, मैं आपको टाइम दूंगा, आपने उसके हिसाब से क्या है मुझे फिर कॉल करना है, या फिर मैं अगर फ्री होऊंगा उसी टाइम में आपसे बात कर लूँगा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, और बने रहे चैनल के साथ भारतीय सेनाओं और सीएपीएफ से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी के लिए चैनल को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करना भूलें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।